दोस्तों, अब आपको फ़्लाइट की टिकट को बुक कराने के लिए साइबर कैफ़े या कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। बस घर बैठे ही अपने मोबाइल से अब आप make my trip application की मदद से सस्ती से सस्ती फ़्लाइट टिकट बुक कर सकते हैं। मेक my trip काफ़ी शानदार एप्लीकेशन है onlineflight ticket बुक करने के लिए। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट भी मिलता है और काफ़ी आसान इंटरफेस है फ़्लाइट की टिकट को बुक करने के लिए। आपको कहीं पे भी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, मेक my trip application को ओपन कर लेना है और इसमें कुछ चेंजेस भी हुए हैं अभी लेटेस्ट तरीके से। मैं आपको फ़्लाइट की टिकट को मेक my trip application में बुक कराना सिखाने वाला हूं। तो इसके लिए सबसे पहले तो आपको मेक my trip application को ओपन कर लेना है। कुछ इस टाइप का आपको दिखाई पड़ता है। यहाँ पे सबसे पहले आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा फ्लाइट्स वाला। तो यहाँ पे फ्लाइट्स वाले ऑप्शन पे आपने सबसे पहले तो क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन ऑप्शन आपको दिखाई देते हैं। वन वे का मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह की टिकट करा रहे हैं, राउंड ट्रिप का मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह और वापसी की भी टिकट करा रहे हैं, और इसके बाद मल्टी सिटी, इसका मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह और दूसरी जगह से कहीं तीसरी और जगह की टिकट करा रहे हैं। तो यहाँ पे हम ओनली अभी वन वे सेलेक्ट कर रहे हैं। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रॉम में आपने वो जगह डाल लेनी है जहाँ से भी आपने यात्रा करनी है। एग्जाम्पल के लिए मुझे मुंबई से दिल्ली जाना है तो यहाँ पे मैं मुंबई टाइप कर लूँगा। जैसे ही मैं यहाँ पे मुंबई टाइप करता हूँ तो मेरे सामने यहाँ पे मुंबई का छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ जाता है। तो इस पे आपने क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं टू में जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो मुझे दिल्ली जाना है। जैसे ही यहाँ पे सर्च बॉक्स में दिल्ली टाइप करता हूँ तो दिल्ली का इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट आ जाता है। इस पर आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे डिपार्चर डेट आपने सेलेक्ट कर लेनी है कि किस दिन आप यात्रा करना चाहते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं अलग-अलग मंथ आ चुके हैं। नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे मंथ भी आगे की ओर बढ़ते जाते हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं, जैसे ये दिसंबर 2023 चल रहा है। अगर मैंने जनवरी की फ़्लाइट करानी है तो जैसे 1 जनवरी की अगर मैंने फ़्लाइट करानी है न्यू ईयर की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 1 जनवरी के नीचे इसका प्राइस भी दिया हुआ है और अलग-अलग डेटों के हिसाब से अलग-अलग इसमें प्राइस भी दिए हुए हैं। इसका मतलब ये है कि जैसे 1 जनवरी का यहाँ पे प्राइस दिया हुआ है पाँच हज़ार तीन सौ बयालीस रुपया, इसका मतलब ये 1 जनवरी का सबसे सस्ता प्राइस है फ्लाइट का। इसी तरह से 2 जनवरी का सबसे सस्ती फ्लाइट है 4700 की। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें देख सकते हैं। तो जैसे मुझे 1 जनवरी की करानी है तो 1 जनवरी यहाँ पे मैं सेलेक्ट कर लूँगा और यहाँ पे डन वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं ट्रैवलर एंड क्लास वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो कितने बंदों की आप टिकट कराना चाहते हैं, कितने एडल्टों की, तो यहाँ पे अगर प्लस वाले आइकन पे क्लिक करते हैं तो उतने ज़्यादा बंदों की आप यहाँ पे टिकट करा सकते हैं। इसी तरह से आप चिल्ड्रन भी ऐड कर सकते हैं, इन्फेंट भी आप ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा कौन सी क्लास में आप इसमें टिकट कराना चाहते हैं, इकोनॉमी में कराना चाहते हैं, बिजनेस क्लास में कराना चाहते हैं या किसी और में कराना चाहते हैं। यहाँ पे हम इकोनॉमी में कराना चाहते हैं तो यहाँ पे इकोनॉमी हम रहने देंगे और इसके बाद आपने डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके बाद कुछ और ऑप्शन इसमें दिए हुए हैं, जैसे student, armed forces, senior citizen और डबल सीट। इसका मतलब अगर आप इनमें से कुछ भी हैं तो आप इनमें से वो सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें सेलेक्ट करने पर कुछ और एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको इसमें फ़्लाइट में मिल सकता है। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च फ़्लाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मुंबई से दिल्ली की ओर जाने वाली एक जनवरी की सभी फ़्लाइटों की लिस्ट यहाँ पे आ चुकी है। आप इसे सॉर्ट भी कर सकते हैं। सॉर्ट एंड फिल्टर वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं और इसके बाद आप सॉर्ट बाय वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ पे अलग-अलग चीज़ों के हिसाब से इसे सॉर्ट भी कर सकते हैं। जैसे अगर आप प्राइस के हिसाब से इसे सॉर्ट करना चाहते हैं तो प्राइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसका मतलब क्या होगा, अगर अप्लाई करते हैं, जैसे अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो इसका मतलब सबसे सस्ती जो फ़्लाइट है सबसे ऊपर आपको दिखाई देगी। जैसे आप नीचे की तरफ देखते हैं तो उससे महंगी महंगी फ़्लाइट आपको दिखाई देने लगेंगी। सॉर्ट एंड फिल्टर में दोबारा क्लिक करने पर इसे आप यहाँ पे डिपार्चर टाइम के हिसाब से भी सॉर्ट कर सकते हैं कि सबसे पहले जाने वाली उस दिन की, जैसे एक जनवरी आपने सेलेक्ट कर रखा है, उस दिन की सबसे पहले जाने वाली फ़्लाइट मुझे सबसे पहले दिखाई दे, उसके बाद उसके बाद जाने वाली फ़्लाइट है मेरे को नीचे की तरफ दिखाई दे। लेकिन यहाँ पे हम अभी प्राइस के हिसाब से इसे <clears throat> सॉर्ट कर रहे हैं। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं फ़्लाइट की लिस्ट अभी आपके सामने आ चुकी है। जैसे हमें रात की ये वाली फ़्लाइट बुक करनी है जो कि रात को एक बज के बीस मिनट पे है एक जनवरी के दिन, तो यहाँ पे इस पर हमने क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेवर वाले ऑप्शन पे आपने बुक नाउ वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद आपकी फ़्लाइट का डिटेल यहाँ पे दी हुई है, आप चाहें तो इसे पढ़ सकते हैं कि कब आपकी फ़्लाइट है, कहाँ से कहाँ तक जा रही है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं दो ऑप्शन दिए हुए हैं, या तो आप सेवर प्लान इसमें चूज कर सकते हैं जिसमें आपको पाँच हज़ार तीन सौ बयालीस रुपया लगने वाला है और इसमें ये ये फैसिलिटीज़ आपको इसमें मिलने वाली है। लेकिन अगर आप यहाँ पे अभी पाँच हज़ार पाँच सौ इक्यानबे रुपया पे करते हैं जो कि M M T make my trip special flight में आता है, तो इसमें कुछ और एक्स्ट्रा एडवांटेज या एक्स्ट्रा फीचर्स आपको मिल जाते हैं। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं अगर आपकी फ़्लाइट मिस होती है तो आपको साढ़े सात सौ तक एक्स्ट्रा रुपये इसमें मिल सकते हैं। इस तरह से आप यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा फीचर इसमें आपको देखने के लिए मिल जाते हैं। इसके बाद अलग से ये फ्लेक्सी प्लस वाला ऑप्शन दिया हुआ है, इसमें आप एडवांटेज इसके पढ़ सकते हैं। अगर आप लेना चाहते हैं तो आप इन्हें ले सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे अभी ओनली सेवर वाला प्लान ले रहे हैं जो कि सबसे सस्ता है। यहाँ पे सेवर वाले प्लान पे क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे बैगेज पॉलिसी इसमें दी हुई है, चाहे तो आप इसे पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे कैंसिलेशन रिफंड पॉलिसी यहाँ पे दी हुई है कि यहाँ पे से अगर आप आज की डेट से 28 दिसंबर तक फ़्लाइट कैंसिल कराते हैं तो इतना पेनल्टी आपको पड़ने वाला है और उससे ज़्यादा के बाद आप कैंसिल कराते हैं तो इतना पेनल्टी आपको पड़ जाएगा। यहाँ पे अलग अलग कैंसिलेशन पॉलिसी दी हुई है, चाहे तो आप इसे पढ़ सकते हैं।
इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं वही सेम ऑप्शन सेवर वाला और फ्लेक्सी प्लस वाला ऑप्शन दिया हुआ है। हमने नॉर्मली इसमें सेवर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है। नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे एक चीज़, एक और प्लान के बारे में ये आपसे पूछ रहा है कि ऐड जीरो कैंसिलेशन पॉलिसी। अगर आप अभी सोलह सौ पिचासी रुपया पे करते हैं, लेकिन अगर इन केस आप अपनी फ़्लाइट को इन फ्यूचर कैंसिल करते हैं तो आपको रिफंड मिलेगा पाँच हज़ार तीन सौ बयालीस तक आपको रिफंड इसमें मिल सकता है। अगर आप यहाँ पे इसे लेना चाहते हैं तो एक हज़ार छः सौ पिचासी रुपया आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, लेकिन हम यहाँ पे इसे नहीं ले रहे हैं तो यहाँ पे आपने इसे टिक नहीं करना है। इसके बाद यहाँ पे कुछ ट्रैवल गाइडलाइंस आपको यहाँ पे दी हुई हैं, चाहे तो आप इसे भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद बारी आती है सबसे इंपॉर्टेंट फीचर की, जो कि है प्रोमो कोड का। आपको इसे ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं आपके हिसाब से अलग-अलग प्रोमो कोड यहाँ पे दिए हुए होते हैं कि जैसे अगर इस प्रोमो कोड को आप सेलेक्ट करते हैं तो एक सौ पचास रुपया आपको अभी डिस्काउंट मिलेगा और इस प्रोमो कोड को सेलेक्ट करते हैं तो एक सौ पचहत्तर रुपया आपको डिस्काउंट मिलेगा। लेकिन आपको जो पेमेंट है वो यूपीआई यानी फ़ोनपे या गूगल पे या पेटीएम के माध्यम से ही करनी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसके अलावा पाँच सौ चौंतीस रुपया इंस्टेंट डिस्काउंट आपको मिलने वाला है, लेकिन उसके लिए आपको city no cost EMI payment mode से पेमेंट करना पड़ेगा। इसके अलावा आप व्यू मोर में अगर आप जाते हैं तो अलग-अलग प्रोमो कोड आपके हिसाब से यहाँ पे दिए हुए हैं, आप चाहें तो कोई भी इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन हम यहाँ पे ओनली एक सौ पचहत्तर वाला प्रोमो कोड अप्लाई कर रहे हैं। इसे सेलेक्ट कर लेना है आपने। इसके बाद नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे मील पॉलिसी भी आपको दी हुई है कि अपनी यात्रा के दौरान अगर आप कुछ भोजन लेना चाहते हैं तो इस हिसाब से आपको ये प्राइस पड़ने वाला है। लेना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, लेकिन अगर नहीं लेना चाहते हैं तो इसे ऐसे ही आप छोड़ सकते हैं। और कुछ सीट का भी यहाँ पे दिया हुआ है कि आपको एक्सेल सीट इसमें मिल सकती है, इतना रुपया भी पेमेंट करना पड़ेगा। लेना चाहते हैं तो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज इसे भी आप ऐसे ही छोड़ सकते हैं। इसके बाद सिक्योर ट्रिप वाला ऑप्शन दिया हुआ है, पंद्रह सौ रुपया पे करने पर अगर आपकी फ्लाइट डिले होती है तो इतना रुपया आपको मिलेगा। यहाँ पे भी कुछ चार्जेस आपसे लिए जाएंगे। अगर आप इन्हें लेना चाहते हैं तो इसमें व्यू ऑल बेनिफिट में क्लिक करके आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन अभी हम इसमें कुछ भी सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इंश्योरेंस भी इसमें दिया हुआ है कि दो सौ उनपचास रुपया अभी आप पे करना चाहते हैं तो आपका इंश्योरेंस भी हो जाएगा, आपकी ट्रिप जो है वो सिक्योर हो जाएगी। लेकिन अभी हम यहाँ पे कोई भी इंश्योरेंस नहीं ले रहे हैं तो यहाँ पे नो वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपने ट्रैवलर की डिटेल डाल देनी है, उस बंदे का नाम डाल देना है या अपना नाम डाल देना है जिस भी बंदे को यात्रा करनी है। यहाँ पे ऐड न्यू एडल्ट वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे मेल फीमेल सेलेक्ट कर लेना है पहला, और मिडिल नेम डाल देना है और लास्ट नेम यहाँ पे डाल देना है। इसके बाद ईमेल आईडी यहाँ पे आपने डाल लेनी है और मोबाइल नंबर यहाँ पे डाल लेना है। ध्यान रहे ये ईमेल आईडी आपने सही से ही डालनी है, क्योंकि इसी ईमेल पे आपकी जो बुक हुई टिकट है उसे भेजा जाएगा। इतना डालने के बाद आपको कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद अगर आपके पास कोई जीएसटी नंबर है तो इसे टिक कर देना है, अदरवाइज आप इसे ऐसे ही छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपने कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने यहाँ पे इनकरेक्ट ईमेल डाला हुआ था, तो दोबारा से हमें ईमेल डालने के लिए बोल रहा है। दोबारा से हमने यहाँ पे ईमेल डाल दिया है और कंफर्म वाले ऑप्शन पे इसके बाद आपने क्लिक करके यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। एक बार फिर से आपने अपनी फ़्लाइट को रिव्यू कर लेना है कि आपका नाम ये है ये है करके इस हिसाब से आप इसमें देख सकते हैं और इसके बाद आपने कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद बारी आती है सीट सिलेक्शन की। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस कलर की जो सीटें हैं ये फ्री हैं। इस कलर की सीटों के लिए आपको इतना रुपया देना पड़ेगा, इस कलर की सीटों के लिए आपको इतना रुपया देना पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं फ्री सीट सेलेक्ट करना तो इसमें आप फ्री सीट सेलेक्ट कर सकते हैं, अदरवाइज यहाँ पे विंडो सीट या इस कलर की सीट आप अगर सेलेक्ट करते हैं तो इतना चार्जेज आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। लेकिन अगर आप यहाँ पे कोई भी सीट सेलेक्ट नहीं करते हैं तो इसमें भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। जब आप एयरपोर्ट पे जाते हैं तब आप जब चेक इन करते हैं उस टाइम पर ऑटोमेटिकली आपकी जो सीट है वो आपको अलॉट हो जाएगी। यहाँ पे अभी हम कोई भी सीट इसमें सेलेक्ट नहीं कर रहे हैं और आपने यहाँ पे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे इसके बाद क्लिक कर लेना है। दोबारा से ये हमें भोजन ऐड करने के लिए बोल रहा है हमारी यात्रा के दौरान। यहाँ पे आप देख सकते हैं भोजन दिया हुआ है और उसका प्राइस भी दिया हुआ है। आप चाहें तो इसे ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज इसे भी ऐसे ही छोड़ सकते हैं और कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे ऐड ऑन्स में भी आप देख सकते हैं अलग अलग टाइप के आपको एडवांटेज इसमें देखने के लिए मिलते हैं, लेकिन उसके लिए आपसे चार्ज किया जाता है। यहाँ पे airport pickup and drop taxi के लिए भी बोल रहा है, आप चाहें तो इसे ले सकते हैं, अदरवाइज आप इसे नहीं भी ले सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा नीचे की तरफ अगर आप स्क्रॉल करते हैं तो इसमें भी कुछ बैगेज कैंसिलेशन वाले ऑप्शंस दिए हुए हैं, इसे आप भी अगर लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, अदरवाइज इसे भी ऐसे ही छोड़ सकते हैं। और कुछ और भी एक्स्ट्रा फीचर इसमें दिए हुए हैं, आप चाहें तो इसे भी ऐसे ही छोड़ सकते हैं। इसके बाद आपको सीधा क्या करना है, कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे बारी आती है पेमेंट करने की। आप चाहें तो यूपीआई से पेमेंट कर सकते हैं, एटीएम क्रेडिट कार्ड से इसमें पेमेंट कर सकते हैं, नेट बैंकिंग से पेमेंट कर सकते हैं। हम यहाँ पे यूपीआई वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर रहे हैं। यूपीआई वाला ऑप्शन सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपनी यूपीआई आईडी एंटर कर लेनी है। अगर आपको नहीं पता कि आपकी यूपीआई आईडी फ़ोनपे या गूगल पे की क्या है तो ऑलरेडी हमने भी इसमें एक वीडियो बना रखा है कि आप कैसे अपने फ़ोनपे या गूगल पे की यूपीआई आईडी चेक कर सकते हैं। तो अपनी यूपीआई आईडी यहाँ पे आपने एंटर कर लेनी है। यूपीआई आईडी एंटर करने के बाद पे वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। अभी आपकी पेमेंट जो है वो प्रोसेसिंग हो रही है और इसके बाद क्या होता है, आपके फ़ोन पे में एक रिक्वेस्ट भेजी जाती है। सकते हैं जैसे ही आप फ़ोन पे ओपन करते हैं तो इस टाइप से कुछ मेक माई ट्रिप एप्लीकेशन की ओर से आपके लिए एक रिक्वेस्ट आई है कि आपको उनको इतना रुपया पेमेंट करना है। यहाँ पे आप पेमेंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपना बैंक अकाउंट सेलेक्ट करके यहाँ पे पे इसे कर सकते हैं और इसके बाद आपको अपना छः डिजिट का यूपीआई पिन डालना है और पेमेंट सक्सेसफुल कर देनी है। लेकिन अभी हम यहाँ पे कोई भी पेमेंट इसमें नहीं कर रहे हैं, जस्ट ये आपको दिखाने के लिए था। पेमेंट जैसे ही आपकी सक्सेसफुल होती है तो ऑटोमेटिकली आप यहाँ पे इसके बाद आपने मेक माई ट्रिप एप्लीकेशन में चले जाना है और आपकी फ़्लाइट की टिकट यहाँ पे बुक हो जाएगी और जो आपकी फ़्लाइट की टिकट बुक होगी वो आपके ईमेल एड्रेस पे भेज दी जाएगी और उसी ईमेल एड्रेस पे जो आपकी फ़्लाइट की टिकट आएगी उसी टिकट को आपने एयरपोर्ट पे दिखाना है और एयरपोर्ट में एंटर करना है और वहाँ पे चेक इन के टाइम पर भी उसी ईमेल वाली टिकट को आपने दिखाना है। तो दोस्तों, इस तरह से आप make my trip application की मदद से एकदम सस्ती से सस्ती फ़्लाइट टिकट बुक कर सकते हैं। धन्यवाद।